नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज मैं अपनी रसुई में आप लोग के लिए हरा भरा उप्पम की रेश्पी लेकर आई हूं, तो उसके लिए सामग ली है, यहां मैंने फ्रेश मटर लिया है, एक कप सूजी, एक गाजन मैंने कद्दू कस कर लिया है, एक बारी कटा प्याज एक टामाटर बारी कटा हुआ, हरा धनिया पत्ती बारी कटा हुआ, गिमला मिर्च बारी कटा हुआ, एक कप दः, आधा चमट जीडा, स्वादार हुशार नमक, काली मिर्च पाउडर, अधरक एक इंज का टुकडा, जिसे मैंने मोटा-मोटा काट लिया है, दो से तीन हरी मिर्ट बारिक कटा हुआ, पान से छे कली लहसुन की जिसे मैंने काट लिया है, आयल, पानी, अब हम मिक्सर जाल लेंगे, जिसमें मटर को लेंगे, लहसुन, अरा मिर्ट, अधरक, लेकर दरदरा पीछ लेंगे, देखिए दोस्तों, इसे मैंने दरदरा पीछ लिया है, अब हम इसमें ही डालेंगे, सूजी, प्याज, गाजर, टमाटर, शिमला मिर्च, धनिया पत्ती, डाल के इसको चलाएंगे, इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए, हम इसमें नमक डालेंगे, जीरा डालके इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे, अब हम इसे दस मिनट के लिए धक कर रख देंगे, दस मिनट हो चुके हैं, बेटर हमारा थोड़ा गाढ़ा है, हम इसे थोड़ा पानी और राइल करेंगे, दोस्तों हम इसमें थोड़ा सा मतर दाने को डालेंगे, अब हम गैस पर तावा रखेंगे गरम होने के लिए, और इसमें जड़ा सा पेल दालाएंगे, हम इस पे बैटर डालेंगे, और दो मिनट के दिए धग देंगे, अब हम इसे पल्टेंगे, यह मारा उत्पन तया है, अब हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे, इसी तरह हम सारे उत्पन को मनालेंगे, लीजिए दोस्तों, हमारा उत्पन तयार है, अरियर के चटनी से सारू कर सकते हैं,